देश के नए Chief Justice UU Lalit सुर्खियों में हैं। जस्टिस Uday Umesh Lalit ने शनिवार 27 अगस्त को देश के उनचासवें Chief Justice ऑफ इंडिया के तौर पर शपथ ली थी। आज उनका पहला वर्किंग डे है। अदालत में अपने पहले ही दिन Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश UU Lalit अपने एक रिकॉर्ड कारनामे को लेकर खबरों में छा गए हैं। तो क्यों Chief Justice UU Lalit हैं सुर्खियों में, देखते हैं ये रिपोर्ट। पूर्व सीजेआई एनवी रमन के रिटायरमेंट के बाद अब देश के नए Chief Justice Uday Umesh Lalit हैं। देश को नए Chief Justice से काफी उम्मीदें हैं। लोगों को भरोसा है कि वो न्यायपालिका में अपने फैसलों से एक नई नजीर पेश करेंगे और आज अदालत में अपने पहले वर्किंग डे पर कुछ ऐसा ही किया Chief Justice ने। अपने इस एक्शन को लेकर मुख्य न्यायाधीश खबरों में छा गए। जस्टिस Uday Umesh Lalit ने शनिवार को 27 अगस्त को देश के उनचासवें Chief Justice ऑफ इंडिया के तौर पर शपथ ली थी। अदालत में अपने पहले ही दिन Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश UU Lalit ने 900 से अधिक याचिकाओं को सूचीबद्ध करके एक प्रभावशाली प्रदर्शन किया। इन याचिकाओं में कर्नाटक हिजाब विवाद, केरल के पत्रकार सिद्दीकी कंपन की जमानत, गौतम नवलखा समेत कई मामले शामिल हैं। Supreme Court की वेबसाइट पर अपलोड की गई वाद सूची के अनुसार अदालत कक्ष संख्या एक में सोमवार को सीजेआई ललित की अध्यक्षता वाली पीठ में न्यायमूर्ति एस रविंदर भट्ट पीठ शामिल होंगे। Master of roster justice Lalit ने केस लिस्टिंग में एक रिफॉर्म के साथ 15 बेंचों को 900 मामलों की सुनवाई सौंपी है, यानी एक बेंच 60 केस सुनेगी और 4 मिनट में एक केस सुलझाएगी। इस तरह सुबह साढ़े दस बजे से शाम 4 बजे तक करीब साढ़े चार घंटों का समय सुनवाई के लिए निर्धारित रहेगा। जस्टिस एम आर शाह की बेंच सबसे ज्यादा पैंसठ मामले सुनेगी। अपने इस पहले सुधार के साथ ही Chief Justice UU Lalit आज खबरों की सुर्खियों में छा गए। जस्टिस ललित के चौहत्तर दिनों के कार्यकाल की शुरुआत में ही 25 मामलों का निपटारा संविधान पीठ में होना है, यानी ये मामले 5 जजों की बेंच में सुने जाएंगे। इनमें सबसे अहम महाराष्ट्र में शिंदे उद्धव केस रहेगा। इसके अलावा संविधान में 123वां संशोधन अधिनियम 2019 को चुनौती है। व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी, जलीकट्टू जैसे मामलों की सुनवाई भी संविधान पीठ में ही होगी। db live ki report.